आज के वातावरण में खान पान के उचित नियमों के न जानने की वजह से दो ऐसे असाध्य रोग, पहला बवासीर की समस्या और दूसरा पथरी रोग सर्वत्र फैलते जा रहे हैं और बहुत से लोग इनका शिकार हैं और इनकी वजह से बहुत ही दुख पाते हैं। लेकिन प्रकृति में ऐसी चमत्कारिक जड़ी बूटियाँ मौजूद हैं जो इन रोगों को दूर कर सकती हैं। तो आज हम आपको बताते हैं ऐसी ही एक चमत्कारिक जड़ी के बारे में जो सामान्य तौर से सभी जगह उपलब्ध हो जाती है, ख़ास तौर से बरसात के मौसम में। और ये है atibala, जो एक काफ़ी चमत्कारिक जड़ी बूटी है। इसके रोएँ कोमल, सफ़ेद जैसे और मखमली होते हैं, तने गोल और बैंगनी होते हैं। और दोस्तों, ये वर्षों तक हरा भरा रहने वाला झाड़ीदार पौधा है। और जहाँ तक बात है इसके बारे में कि इसका आप उपयोग कैसे कर सकते हैं किन किन रोगों में, तो आगे शेयर करते हैं। बवासीर में इसके बीजों का प्रयोग बहुत ही चमत्कारिक होता है, जिसे आपको कूटकर रात भर पानी में भिगोना है, 10-20 एमएल मात्रा में पीना है, तो ये काफ़ी लाभ होगा। इसके अलावा दूसरा तरीका है कि एक या दो ग्राम atibala की जड़ के चूर्ण में शहद मिलाकर या atibala की जड़ के 20 से 30 एमएल काढ़े का सेवन करने से भी बवासीर में लाभ होता है। और atibala के पत्तों का काढ़ा बनाकर 10-20 एमएल मात्रा में सेवन करने से बवासीर में लाभ होता है। लेकिन हमेशा कोई भी जड़ी बूटी हो, उचित परामर्श के द्वारा ही उसका और देख रेख में ही प्रयोग करें। और दोस्तों, इसके अलावा दूसरा लाभ जो कि होता है पथरी में बहुत ही चमत्कारिक है। तो atibala के पत्तों और जड़ का काढ़ा बनाकर 20-30 एमएल की मात्रा में सेवन करने से पेशाब के रास्ते की पथरी चूर चूर होकर बाहर निकल जाती है। तो दो ऐसे असाध्य रोग आप इस मुफ्त में मिलने वाली जड़ी बूटी से दूर कर सकते हैं। और इसी तरह की नई नई जानकारियों के लिए जो आपके स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब भी अवश्य करें। वीडियो को लाइक भी करें ताकि हम इसी तरह की वीडियो आपके लिए।